चलिए आज आपको दिखाते हैं कि आखिर सोने की अंगूठियाँ कैसे बनाई जाती हैं। तो सबसे पहले छोटे से सोने के टुकड़े को लिया जाता है, उसे आग में गलाया जाता है। इसके बाद उसे ठंडा करके उसे ठोक कर आकार दिया जाता है। यही नहीं, इसके बाद इसे पीसा जाता है। ये पूरी प्रक्रिया लगभग दो घंटे की होती है। यहाँ पर हम आपको एक रत्न की सोने की अंगूठी दिखाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले जहाँ पर रत्न टिका होता है, वो एक कैप होती है। उसी कैप को यहाँ पर आकार दिया जा रहा है ताकि रत्न उसमें सही आकार के ज़रिए बैठाया जा सके। इस पूरी कैप को फिर घिसा जाता है ताकि इसे एक खूबसूरत सा आकार दिया जा सके। सामने आप प्रक्रिया देख सकते हैं। इस पूरे कैप को ही तैयार करने में, आकार देने में और रत्न बैठाने में ही दो घंटे का वक्त लगता है और एक ही कारीगर इस पूरे काम को अंजाम देता है। इसके बाद जो कैप होती है, वो एक छल्ले पर टिकी होती है। उस छल्ले को लिया जाता है। ये छल्ला भी सोने का होता है, लेकिन इसकी सबसे पहले सफ़ाई की जाती है, फिर इसे आग में तपाया जाता है ताकि यह अच्छे से उस कैप में बैठ सके, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं। इसके बाद जब यह पूरा आकार ले लेता है, इसमें शाइनिंग आ जाती है तो इसे एक पतले से तार के ज़रिए कैप में बांधकर इसे जोड़ा जाता है। अब छल्ले को कैप से जोड़ने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। यह पूरी प्रक्रिया लगभग 20 मिनट की होती है। आप देख सकते हैं कि इसमें तार को बांधा गया है ताकि आग से तपाने के दौरान छल्ला कैप से बिल्कुल भी अलग ना हो। इस दौरान यह भी ध्यान रखा जाता है कि सोना किसी भी तरह से अंगूठी से कम ना हो। इस पूरी प्रक्रिया के पूरे हो जाने के बाद एक बार फिर से अंगूठी पर रत्न को बैठाकर देखा जाता है, इसे फिर से घिसकर सही आकार दिया जाता है। इसके बाद सोना भी जांचा जाता है कि अगर तीन ग्राम की अंगूठी है तो तीन ग्राम ही सोना होना चाहिए। पहले कारीगर का काम अब यहाँ पर खत्म होता है। यहाँ से शुरू होता है दूसरे कारीगर का काम, जो सबसे पहले इस अंगूठी को शाइनिंग देने के लिए तेजाब में डालता है। तेज आँच पर तेजाब में इसे 20 से 30 मिनट तक रखा जाता है, ताकि इसके अंदर की पूरी गंदगी निकल जाए और इसके ऊपर कोई भी धब्बा नज़र ना आए। इसके बाद इसे तेजाब से अलग करके एक दूसरे केमिकल युक्त पानी में डाला जाता है। फिर इसके बाद इसे शाइनिंग दी जाती है, जैसा कि आप सामने देख सकते हैं, ताकि सोने पे लगी हुई एक एक गंदगी और धब्बा पूरी तरह से दूर हो जाए और सोने में शाइनिंग आ जाए, ताकि यह देखने में खूबसूरत लग सके। जब अंगूठी की पूरी तरह से अंदर बाहर सफ़ाई हो जाती है, इसके बाद इसे एक बेहद गर्म पानी में टेम्परेचर मेंटेन करके रखा जाता है।
यह करीब 10 मिनट तक इस गर्म पानी में रहती है और टेम्परेचर को भी 30 डिग्री सेल्सियस के ऊपर रखा जाता है। यहाँ से अब अंगूठी बाहर आ चुकी है। सामने आप देख सकते हैं इसकी शाइनिंग। अब तीसरे कारीगर का काम शुरू होता है जो कि सामने है। इस तीसरे कारीगर का काम है अंगूठी में रत्न को जड़ना। अब अंगूठी पूरी तरह से बन चुकी है, रत्न इसमें जड़ा जा चुका है। अब इसे इस पूरे जो मेटल है उससे अलग करने के लिए सबसे पहले आग पर इसे तपाया जाता है। अब इस अंगूठी को इस लकड़ी से पूरी तरह से अलग कर लिया जाता है क्योंकि रत्न इसमें जड़ा जा चुका है। यहाँ से अंगूठी को दोबारा दूसरे ही कारीगर के पास भेजा जाता है जो वही वाली प्रक्रिया शाइनिंग के लिए अपनाता है। और आखिरकार आप सामने देख सकते हैं अंगूठी बनकर तैयार हो चुकी है पांच घंटे के वक्त के बाद। लखनऊ से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, News18।